सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study Stars को और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी आपको आज से छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था के बारे में पढ़ाऊंगा। और छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आज हम लोग पढ़ने वाले हैं छत्तीसगढ़ राज्य के उद्योग के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ राज्य के उद्योग। तो देखिए, उद्योग को हम लोग इस प्रकार तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला तो खनिज आधारित उद्योग, दूसरा कृषि आधारित, तीसरा वन आधारित। तो इसे तीन प्रकार से हम लोग बांट सकते हैं। जैसे कि हम लोग खनिज आधारित उद्योग की बात करें तो इसके अंतर्गत आ जाता है लौह इस्पात उद्योग, एल्यूमिनियम उद्योग, सीमेंट उद्योग, कोयला आधारित उद्योग। तो ये सभी जो है आपके खनिज आधारित उद्योग के अंतर्गत आ जाते हैं। वहीं पर हम लोग कृषि आधारित उद्योग की बात करें तो इसके अंतर्गत सूती वस्त्र उद्योग, जूट उद्योग, शक्कर उद्योग, चावल उद्योग इत्यादि जो है कृषि आधारित उद्योग के अंतर्गत आते हैं। फिर हम लोग बात करें वन आधारित उद्योग की तो इसके अंतर्गत कागज उद्योग, रेशम उद्योग, कोसा उद्योग और लाख उद्योग, तो ये सभी जो है वन आधारित उद्योग के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि किस श्रेणी में किस उद्योग को रखा गया है। तो आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं लौह इस्पात उद्योग और एल्यूमिनियम उद्योग के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए लौह इस्पात उद्योग। तो लौह इस्पात उद्योग के अंतर्गत सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे भिलाई स्टील प्लांट, BSP जिसे कहा जाता है, उसके बारे में। तो आप सबको पता होगा भिलाई स्टील प्लांट के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, भिलाई स्टील प्लांट जो है उन्होंने अनुबंध कराया था 1955 में रूस से। रूस के साथ अनुबंध कराया था 1955 में। स्थापना की बात करें तो 20 अप्रैल 1957 को, जब द्वितीय पंचवर्षीय योजना चल रहा था, उस समय पर भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी। इसका जो उत्पादन आरंभ हुआ है वो 1959 से स्टार्ट हुआ है।
उत्पादन जो स्टार्ट हुआ है वो 1959 से स्टार्ट हुआ है, ये भी द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय पर। भिलाई स्टील प्लांट का सहयोगी देश कौन सा है, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो सोवियत संघ रूस, जिसे USSR कहा जाता है। तो सोवियत संघ रूस जो है वो भिलाई स्टील प्लांट का सहयोगी देश है। तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, खास करके सहयोगी देश जो है वो रूस है, इसको आप जरूर याद रखिए। आगे देखते हैं हम लोग। देखिए भिलाई स्टील प्लांट जो है वो तो भिलाई में है, और यहाँ पर जो कच्चे माल की आपूर्ति की जाती है उसके बारे में देखिए। तो भिलाई स्टील प्लांट को जो लौह अयस्क प्राप्त होता है वो दल्ली राजहरा खान से प्राप्त होता है। तो दल्ली राजहरा के खान से प्राप्त होता है लौह अयस्क। वहीं पर जो कोयला की प्राप्ति होती है भिलाई स्टील प्लांट को, वो कोरबा से प्राप्त होता है। और जो कोकिंग कोयला रहता है वो जो प्राप्त होता है वो झरिया, जो कि झारखंड का स्थान है झरिया, वहां से कोकिंग कोयला मंगाया जाता है। अगर जल आपूर्ति की बात करें तो रविशंकर जलाशय से जल की आपूर्ति होती है भिलाई स्टील प्लांट को। डोलोमाइट की बात करें तो हिर्री खान से प्राप्त होता है, जो कि बिलासपुर में अवस्थित है हिर्री खान। चूना पत्थर तो नंदनी खुंदनी के क्षेत्र से, जो कि दुर्ग में है, वहां से प्राप्त होता है चूना पत्थर। मैग्नीज मलाजखंड मध्य प्रदेश से, और विद्युत जो है वो NTPC Korba से प्राप्त होता है। तो ये जो सारे चीज हैं वो भिलाई स्टील प्लांट को आपूर्ति की जाती है। तो एग्जाम में यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि भिलाई स्टील प्लांट को कोयला कहाँ से प्राप्त होता है, तो कोरबा से। चूना पत्थर कहाँ से प्राप्त होता है, तो दुर्ग से। विद्युत NTPC Korba से, या फिर लौह अयस्क तो दल्ली राजहरा खान से। सारे चीज आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए आगे इसी में ये जो कुछ पॉइंट है जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं उसको देख लीजिए। भिलाई इस्पात संयंत्र केंद्र शासन का सार्वजनिक उपक्रम है। तो भिलाई स्टील प्लांट जो है वो सार्वजनिक उपक्रम के श्रेणी में आता है और भिलाई स्टील प्लांट जो है वो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अधीन है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया मतलब जो सेल है, सेल नाम से जाना जाता है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को, उसके अधीन है भिलाई स्टील प्लांट। याद रखना, सार्वजनिक उपक्रम है और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अधीन है। उसके बाद देखिए, भारत के कुल स्टील उत्पादन का 15% उत्पादन जो है छत्तीसगढ़ में होता है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है ये कि भारत में जितना भी स्टील का उत्पादन होता है उसमें का 15% सिर्फ छत्तीसगढ़ से उत्पादित होता है और उसका कारण है भिलाई स्टील प्लांट। आगे इसी में देखते हैं हम लोग, पहले इस संयंत्र के लिए रावघाट से लौह अयस्क की आपूर्ति की जाती थी। तो पहले जो है रावघाट से भिलाई स्टील प्लांट के लिए लौह अयस्क मंगाया जाता था। अभी जो है दल्ली राजहरा से लौह अयस्क मंगाया जाता है। दोनों पॉइंट को आपको याद रखना है। आगे देखिए, रूस और भारत की मित्रता के फलस्वरूप भिलाई में मैत्री बाग का निर्माण करवाया गया है। तो देखिए, मैत्री बाग जिसका नाम आपने सुना ही होगा, भिलाई में है। तो मैत्री बाग का निर्माण रूस और भारत की मित्रता के फलस्वरूप उसका निर्माण करवाया गया है। तो ये भी जो है एक पॉइंट बन गया, इसको भी आप याद रखिएगा। इसके बाद आगे देखिए, राज्य के अन्य लौह इस्पात संयंत्र, भिलाई स्टील प्लांट के बारे में आपने देख लिया। उसके अलावा और भी लौह इस्पात संयंत्र है, उसके बारे में देखिए। पहला है जिंदल स्टील पावर लिमिटेड, जो कि रायगढ़ में अवस्थित है और एशिया का सबसे बड़ा स्पंज आयरन प्लांट है। तो महत्वपूर्ण है ये कि एशिया का सबसे बड़ा स्पंज आयरन प्लांट जो है वो जिंदल स्टील पावर लिमिटेड जो रायगढ़ में अवस्थित है, वो प्लांट जो है सबसे बड़ा है।
तो इसे भी आपको याद रखना है क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दूसरा देखिए, मोनेट इस्पात संयंत्र भूपरदेवपुर रायगढ़, इसकी एक शाखा जो है रायपुर में कार्यरत है। तो मोनेट इस्पात संयंत्र जो है रायगढ़ में अवस्थित है, साथ ही साथ रायपुर में भी इसकी एक शाखा कार्यरत है, तो इसे भी आप याद रखिए। उसके बाद देखिए नोवा इस्पात इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो कि दगोरी, जो कि बिलासपुर संभाग के अंतर्गत आता है, वहां स्थित है नोवा इस्पात इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए इस प्रकार के 8-9 लौह इस्पात संयंत्र है, तो उसे हम लोग मैप में देख लेते हैं ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। तो देखिए रायगढ़ में जिंदल स्टील पावर लिमिटेड है, रायगढ़ में ही मोनेट इस्पात संयंत्र है भूपरदेवपुर में, रायगढ़ में ही Salasar sponge and power limited Girwani में है। तो ये जो है तीनों आपके रायगढ़ जिले के अंतर्गत आ जाते हैं। रायपुर की बात करें तो रायपुर में Godavari Ispat and power limited है सिलतरा में, और रायपुर में ही Gopal sponge and power limited है सिलतरा में। तो रायपुर जिले में ये दोनों हैं, इसको भी याद रखना है आपको। अब बस्तर के बारे में देखिए तो बस्तर में नगरनार इस्पात संयंत्र जो कि नगरनार में ही अवस्थित है बस्तर में, और एस्सार इस्पात संयंत्र हीरानार में है। तो बस्तर के नगरनार में और हीरानार में इस्पात संयंत्र है, ये दोनों नाम आप याद रखें। जांजगीर चांपा की बात करें तो यहाँ पर प्रकाश स्पंज आयरन हथनेवरा में है और बिलासपुर में नोवा इस्पात इंडस्ट्रीज लिमिटेड दगोरी में है। तो इन सभी को आप याद रखिए कि कहाँ पर कौन सा इस्पात संयंत्र है या फिर स्पंज एंड पावर लिमिटेड है। इसके आगे हम लोग देखते हैं तो देखिए ये वही सब है जिसे आपने अभी मैप में देखा। अब आगे देखते हैं हम लोग।
एल्यूमिनियम उद्योग। तो छत्तीसगढ़ में एल्यूमिनियम उद्योग की बात करें तो भारत एल्यूमिनियम कंपनी, जिसे बालको के नाम से जाना जाता है, उसका नाम सबसे पहले आता है। तो सबसे बड़ी कंपनी है छत्तीसगढ़ की एल्यूमिनियम के क्षेत्र में। इसकी स्थापना हुई थी 24 नवंबर 1965 को। देखिए CGPSC के एग्जाम में इसकी स्थापना के डेट को डायरेक्ट पूछा जा चुका है, तो याद रखना है आपको कि 24 नवंबर 1965 को बालको की स्थापना हुई थी और इस समय भारत में तृतीय पंचवर्षीय योजना संचालित था, तो ये आपको याद रखना है। उत्पादन जो इसका आरंभ हुआ वो 1975 में हुआ, जो कि पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान इसका उत्पादन स्टार्ट हुआ। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, सहयोगी देश। तो रूस व हंगरी, इन दो देशों के मदद से भारत एल्यूमिनियम कंपनी बालको की स्थापना हुई है। तो रूस और हंगरी की मदद से हुआ है बालको की स्थापना। आगे देखिए बालको से संबंधित कच्चे माल की आपूर्ति के बारे में। तो देखिए कच्चे माल की आपूर्ति की बात करें तो बालको को जो बॉक्साइट प्राप्त होता है वो मैन पार्ट से प्राप्त होता है, जो कि सरगुजा जिले के अंतर्गत आता है। कोयला की बात करें तो कोरबा से प्राप्त होता है। जल आपूर्ति की बात करें तो हसदेव बैराज कोरबा से प्राप्त होता है। विद्युत की बात करें तो NTPC Korba से प्राप्त होता है। तो ये जो सारे इंपॉर्टेंट चीज हैं आपके बॉक्साइट, कोयला, जल आपूर्ति, विद्युत, ये कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं आप यहाँ पर सामने देख सकते हैं। तो ये सभी इन जगहों से प्राप्त होते हैं। और वर्तमान में बालको जो है वो संयुक्त उपक्रम के अंतर्गत आता है। बालको इससे पहले सन 2000 तक ये सार्वजनिक उपक्रम के अंतर्गत था, लेकिन वर्ष 2001 से भारत सरकार द्वारा बालको के 71% शेयर को स्टरलाइट कंपनी को विनिवेशित कर दिया गया है।
तो अब बालको पर सरकार के साथ साथ स्टरलाइट कंपनी का भी अधिकार हो गया है और बालको जो है संयुक्त उपक्रम की श्रेणी में आ गया है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो देखिए, आपने इस वीडियो में देखा जो आपका बीएसपी है, भिलाई स्टील प्लांट, और जो आपका बालको है, तो इन दोनों से एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इनसे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे वो आपको इसमें बताए गए हैं। तो आप इसको याद करिए और ये वीडियो जो है यहाँ पे समाप्त होता है। इससे आगे का हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे।